प्रेंद्स अपसर कहा जाता है कि जब भी मा के गर्म के अंदर शिशु पल रहा होता है तो इसके भविशे का अंदाजा लगा पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है लेकिन भविशे का मतलब केवर टेक्निकल उपलब्धी या फिर अचीजमेंट ही नहीं होती है भविशे का मतलब होता है कि जब भी हमारा बच्चा हमारे गर्म के अंदर रहता है तो हम अपने आपको इतने अच्छे तरीके से और सयम से सुरक्षित बना ली कि हमारा बच्चा जब भी दुनिया में आये तो सुरक्षित हो, हल्दी हो और उसे लंबे समय की कोई भी बीमारी ना हो एक शोट से बात सामने आई है कि यदि गर्मवती महिला अपना खयार अच्छे तरीके से रखती है सही तरीके का खान पान करती है सही तरीके से सोती है और तनास से बिल्कुल दूर रहती है तो बच्चे का भविश्य काफी उजवर होता है हेल्थ को लेकर वो लंबे समय तक अपने आपको सक्षम बना पाता है उसकी इम्यून्टी काफी ज्यादा मजबूत होती है अक्सल कहा जाता है कि जब भी मा बच्ची को जनम देती है तो उसे जनम के बाद मा का पहला पीला काड़ा दूधी पिलाना चाहिए क्योंकि उसके अंदर पूरी जिंदेगी के बहुत सारी बिमारियों से लड़ने की शमता होती है इसलिए अगर आप गर्ववती हैं और बच्चे को जनम देने वाली है तो आपको इस सारी चीजों पर बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है ताकि आपके बच्चे का हेल्दी वविश्य और भी ज्यादा हेल्दी हो जाए इस वीडियो को देखिए और अपने ड्यूस को हमारे साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हैसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए